दोस्तों नमस्कार। दोस्तों मुहावरा तो यह है कि जब रोम जल रहा था तब नीरो बांसुरी बजा रहा था, और भारत का मौजूदा सच इससे कहीं भयानक है, क्योंकि देश की राजनीतिक सत्ता ही देश को बेचने निकल पड़े और ऐसे वक्त में विरोध का कोई स्वर इस देश में किसी भी स्तर पर इसलिए सुनाई ना दे क्योंकि हर कोई या तो करप्ट है या अपनी परिस्थितियों में उलझा हुआ है। करप्ट इस मायने में क्योंकि छोटे-छोटे राजनीतिक दल अगर अपनी नजर भी ऊपर करते हैं तो सरकार की जांच एजेंसी उनके दरवाजे पर जाकर सिर्फ दस्तक दे देती है और वह अपने दड़बों में दुबक जाते हैं। और कांग्रेस, कांग्रेस अपने ही चक्रव्यूह को खुद ही रचती है, उसी को सुलझाने की कोशिश करती है और वक्त जाहिर उसी में करती चली जाती है। विरोध के स्वर वहां से भी सुनाई नहीं देते हैं। बीते पांच दिनों का सच यह है कि राजस्थान की उलझन में कांग्रेस कभी सचिन पायलट को निकालना चाहती है, कभी मनाना चाहती है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अपनी ही फिल्मी पटकथा लिखकर खुद को नायक करार देते हैं और नायक की उपलब्धियों को बताने से नहीं चूकते और बाकी सभी को एक लाइन से कतार में खड़े कर कर खलनायक करार देते हैं। सभी कांग्रेसी हैं। जयपुर से लेकर दिल्ली तक फैसला क्या हो इसको लेकर इतनी उलझने हैं कि उन उलझनों का लाभ सीधे सीधे हर वक्त मौजूदा सत्ता को हमेशा मिलते रहा है, जिसके पास कोई विजन ही नहीं है, कोई पॉलिसी ही नहीं है। और खास तौर से अर्थव्यवस्था जिस समय इतनी डावाडोल है कि सरकारी खजाना खाली है, सरकार की इकोनॉमी अभी तक जिस टैक्स के पैसे से चलती थी उसकी स्थिति यह आ गई है कि डायरेक्ट टैक्स यानी इनकम टैक्स लगभग 30% कम हो गया है, जीएसटी लगभग 41% कम हो गया है। यानी जो टैक्स का पैसा तकरीबन 20 लाख करोड़ सरकार के पास आता था, और बीते 6 बरस से सच यही है, इस सरकार ने ऐसे कोई दूसरे माध्यम क्रिएट ही नहीं किए जहां से सरकार को रेवेन्यू मिल सके। तो बीते 5 दिनों में जब राजस्थान की उलझनों में पूरे देश का मीडिया उलझा हुआ था, कांग्रेस उलझी हुई थी, इसी दौर में इस देश के प्रधानमंत्री लगातार नीति आयोग के साथ बैठक कर रहे थे, फाइनेंस मिनिस्ट्री के अधिकारियों के साथ बैठक कर रहे थे, और इस देश के भीतर में जो दीपम है, जिसका काम है कि इस बात का पता लगाना कि कौन से पीएसयूज को बेचा जा सकता है, कहां पर कितने स्टेक्स बेचे जा सकते हैं, यानी department of investment and public asset management, DIPAM का काम यही है। और आपको जानकर हैरत होगी, जिन सेक्टर्स को, स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स को, जिनको अब वहां के स्टेक्स बेचने की बात हो रही है, वह सेक्टर्स बैंकिंग के हैं, पेट्रोलियम के हैं, एटॉमिक एनर्जी के हैं, डिफेंस के हैं, स्पेस के हैं, पोर्ट्स के हैं। यानी अभी तक आपने ये जाना समझा था कि इस देश के भीतर में जो अलग-अलग जगहों पर बिक्री हुई है प्राइवेट सेक्टर में, उसमें माइंस दिए गए, उसमें रेलवे देने की बात हो गई, उसमें पोर्ट्स दे दिए गए, उसमें एयरपोर्ट्स दे दिए गए, उसमें सड़क बनाने का जिम्मा दिया गया, रेलवे ट्रैक बनाने का जिम्मा दिया गया, उसमें संचार व्यवस्था दी दी गई। लेकिन ये एक अपने तरीके की है कि हर सेक्टर में इसलिए बेचने की स्थितियों को डेवलप कीजिए जिससे कि पैसा आ सके, क्योंकि सरकार ने तो कुछ क्रिएट किया नहीं है। और बीते छह बरस का सच यह है कि सिर्फ इस देश की कमाई जो अलग से हुई है वो डिसइन्वेस्टमेंट के नाम पर हुई है, और बरस दर बरस डिसइन्वेस्टमेंट बीते चौदह दो हज़ार चौदह के बाद से लगातार बढ़ते गया है। यानी 2014-15 में 24,345 करोड़ का डिसइन्वेस्टमेंट था, जो बढ़कर 2017-18 में 1 लाख करोड़ को पार कर गया। इस बार के बजट में लगभग 2 लाख करोड़ से ज्यादा का डिसइन्वेस्टमेंट का बजट रखा गया है, क्योंकि पिछले साल बिक्री नहीं हुई, अर्थव्यवस्था डामाडोल थी, किसी प्राइवेट सेक्टर के पास पैसा नहीं था, और ऐसे वक्त में इस देश की इकोनॉमी को लेकर कोई विजन नहीं और देश की ही संपत्ति को बेचकर सरकार के पास किसी तरीके से पैसा आ जाए जिससे वो सरकार चला सके, कर्मचारियों को पैसा दे सके, पेंशन धारकों को पैसा दिया जा सके, सरकार में उसी पैसे से अपनी रईसी को कंटिन्यू कर सके। देश की स्थिति ये आ गई है। क्योंकि जरा सिलसिलेवार तरीके समझिए, पिछले पांच दिनों के दौर में जो टैक्स रेवेन्यू के अलावे जो अलग रेवेन्यू कहां से आ सकता है, इसको लेकर नीति आयोग के अधिकारियों के साथ सरकार की बैठक होती है, सत्ता की बैठक होती है, फाइनेंस मिनिस्ट्री के साथ होती है, और उसमें कई बातें निकल कर आती हैं, जैसे मिश्रा धातु निगम है जिसको मिधानी कहते हैं, या गा, जो Garden Reach Ship Builders and Engineering Limited है, इसके अलावे जो एग्रीकल्चर का जो पूरा सेक्टर है या केमिकल का सेक्टर है, वहां पर भी या उसके जुड़ी हुई अन्य कंपनियों से भी पैसे की उगाही कैसे हो और सरकार के पास पैसा आ जाए, सिर्फ यही काम हो रहा है। और ये पूरी सरकार उस नौकरशाही पर आकर टिक गई है जिस नौकरशाही को अभी तक उसने अपनी उंगलियों पर नचाया और उसने तमाम अपने लोगों की भर्ती कर दी। यानी जो लायक नौकरशाह थे, चाहे वह इस देश के इकोनॉमिक एडवाइजर ही क्यों ना रहे हों, दो दो इकोनॉमिक एडवाइजर को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। रिजर्व बैंक में जिसने विरोध किया, उर्जित पटेल ने विरोध किया, रघुराम राजन ने किया, बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। और अपने ही लोगों से अब यह बात कही जा रही है कि अब बेचना है, पैसा चाहिए। और दूसरी तरफ तो कोई आवाज उठेगी नहीं, विपक्ष अपनी वजह से उलझा हुआ है, उसके सामने इस दृष्टि का सामना आ नहीं रहा है कि देश अगर बिकते चला जाएगा तो आने वाले वक्त में भारत कर्ज में दबा हुआ होगा, और कर्ज में दबने की स्थिति भारत की लगातार बड़ी तेजी से बढ़ रही है। और इस देश में कंगाली की स्थिति यह आ जाएगी कि अभी तक तो हम लोग सिर्फ ये जानते हैं कि सरकार ने कोई इंफ्रास्ट्रक्चर इस हद तक खड़ा नहीं किया कि मौजूदा वक्त में जब छात्रों की परीक्षा का सवाल आया तो पहले राउंड में सरकार ने कहा कि स्कूलों को तो हमने क्वारंटाइन सेंटर बना दिया है। दूसरी स्थिति आई कि ऑनलाइन लिया जाए, तब पता चला कि ऑनलाइन नहीं ले सकते हैं क्योंकि हमारे पास ऑनलाइन के लिए भी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, यानी इंटरनेट नहीं है, कंप्यूटर्स नहीं है, पढ़ाई कैसे करें, यूनिवर्सिटीज को कैसे चलाएं, प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज अगर पूरी फीस ले रही है, वहाँ पर अपने तरीके से फीस में ही लैपटॉप भी दे दिया जा रहा है, इंटरनेट सिस्टम भी दिया जा रहा है, लेकिन पूरे देश का वहाँ पर पढ़ने वाले छात्र जो होते हैं हायर एजुकेशन के सिर्फ 10 परसेंट है, बाकी 90 परसेंट के देश के साथ कोई विजन नहीं है। क्या इस बात का जिक्र होगा? और आज जब हम इन बातों को लेकर आपके साथ बैठे हैं तो पुराने खाके दिमाग में आएंगे ही। तेईस कंपनियां बीते छह बरस में बेची गई, लगभग तीन लाख करोड़ से ज्यादा का डिसइन्वेस्टमेंट हुआ है। और अब यह बात सामने आ रही है, इन सब की सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारी इकोनॉमी में जनता के पास कुछ नहीं बच पा रहा। स्थिति इतनी नाजुक है, बेरोजगारी रेट तो ऊपर है, रिटेल सेक्टर की महंगाई ऊपर है, इन सब के बीच बिजली की खपत तक कम हो गई है। यानी सरकार को बिजली की खपत से जो लाभ होता था, जनता के पास इतना पैसा कम हो गया है कि अब वो बिजली की खपत भी सोच के कर रही है। एक बात, उस दायरे के भीतर में वह तमाम मॉल्स आ गए, वो तमाम दफ्तर आ गए, वो तमाम दुकानें आ गई। कोई दुकान कैसे खोले? शाम के बाद कोई नहीं खोलता है, लाइट कोई नहीं जलाता है, ग्राहक आता है तो ही एसी पंखा चलाता है, नहीं तो नहीं चलाता है। पैसे देने पड़ेंगे, किराए का पैसा नहीं बच रहा है। यह स्थिति इस देश की इकोनॉमी की है और सरकार के पास पैसा नहीं है। सरकार को पैसा हर हाल में चाहिए, वो बार बार कह रही है हाँ एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट तो ज्यादा उसको कम किया जाए, प्राइवेटाइज कीजिए, मर्जर कीजिए, किसी भी तरीके से होल्डिंग कंपनियों उसके ऊपर अपना दबाव बनाइए और अपने तरीके से चीजों की उगाही कीजिए, क्योंकि अन्यथा चीजें बचेंगी नहीं। लेकिन इन सब के बीच भी इस देश की स्थिति क्या है, इसको अगर सिलसिलेवार तरीके से सिर्फ इस समय समझिए कि जनता की हालत क्या है।